Pakistan की राजनीति में भारत की भूमिका अहम है। भूमिका अहम इसलिए नहीं है क्योंकि हमारे तरफ से पाकिस्तान की राजनीति में कोई इंटरफेरेंस है, बल्कि अहम इसलिए है क्योंकि वहां के वजीर आजम भारत की बातें करके खूब वाहवाही लूटते हैं। साल उन्नीस सौ सैंतालीस से चली आ रही भारत पाक की नोक-झोंक वहां के वजीर आजम के मूड पर टोटली डिपेंड करती है। अब देखिए ना, पहले जब नवाज शरीफ थे तो भारत और पाकिस्तान की जो दोस्ती थी वो अच्छी खासी थी, और जब imran khan सत्ता पर काबिज हुए तो भारत पाक के जो रिश्ते हैं उसमें थोड़ी सी खटास आ गई। लेकिन अब जब इमरान ने अपनी कुर्सी छोड़ दी है और कुदरत ने अपना जादू कुछ इस तरह दिखाया है कि अब अगले पीएम के लिए नवाज के छोटे भाई शहबाज का नाम सामने आ रहा है, तो सामने ये सवाल भी खड़ा होता है कि क्या शहबाज के आने से भारत और पाक के रिश्ते वापस से ठीक हो पाएंगे। Hello and welcome to Uncut, मैं हूं आपके साथ Aashi Singh. Imran Khan के जाने के बाद हम उम्मीद कर सकते हैं कि भारत और पाक के रिश्ते सुधर जाएंगे। अब पाक का Kashmir के मुद्दों पर लोगों को बर्गलाना, भारत के अलगावाद और पूरी दुनिया में terror फैलाना एक दिन में तो सुधर नहीं ही सकता है। लेकिन अगर बात करेंगे फॉरेन रिलेशनशिप्स की, अगर बात करेंगे Economy की, तो हो सकता है शायद उम्मीद है। अब उम्मीद ये भी है कि शहबाज के आने के बाद भारत पाक के जो bilateral relationships हैं वो भी ठीक हो जाएं। एक एक करके पॉइंट्स में समझने की कोशिश करते हैं कि अगर शहबाज पाकिस्तान संभालते, अगर पाकिस्तान की कमान उनके हाथ में होती है तो क्या कुछ चीजें हैं जिनके सुधरने की उम्मीद होगी। सबसे पहला मुद्दा है पावर बैलेंस का। तो शहबाज जिस पार्टी से हैं उसका नाम है पाकिस्तान मुस्लिम लीग, जिसके ऊपर imran khan की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा आरोप लगाती है कि उनका जो झुकाव है वो भारत की तरफ ज्यादा है, जिसका नमूना हमने उस वक्त भी देखा था जब शहबाज के भाई नवाज शरीफ पाकिस्तान के प्रधानमंत्री थे। तो ऐसे में ही एक चुनौती यहां पर खड़ी हो जाती है कि क्या शहबाज भारत, चीन, अमेरिका के बीच बैलेंस बना पाएंगे, क्योंकि इमरान के समय में ये जो चीज देखी गई थी कि चीन से पाकिस्तान की दोस्ती बढ़ गई और भारत और अमेरिका के खिलाफ इमरान हमेशा उल्टे सीधे बयान दिया करते थे, जिसके कारण इन दोनों देशों से पाकिस्तान का संबंध खराब हो गया था। उसके बाद अगला मसला है improving financial conditions of Pakistan, यानी कि पाकिस्तान की इकोनॉमिक कंडीशन, क्योंकि पाकिस्तान की हालत फिलहाल ठीक नहीं है और कहीं ना कहीं इमरान के जाने की वजह भी यही है। तो क्या पाकिस्तान भारत के साथ एक्सपोर्ट पर जो बैन है वो हटा देगा? देखिए, आर्टिकल तीन सौ सत्तर Kashmir से हटने के बाद दोनों देशों के बीच व्यापार दो हज़ार उन्नीस से बंद है। Kashmir के पुलवामा में हमले में चालीस सुरक्षा बलों की मौत हो गई थी, जिसके लिए भारत पाकिस्तान को जिम्मेदार बताता है। इसके बाद भारत सरकार ने पाकिस्तान का मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा भी छीन लिया और वहां से इंपोर्ट होने वाली चीजों पर कस्टम ड्यूटी दो सौ फीसदी तक बढ़ा दी थी। तो कहीं ना कहीं हम उम्मीद कर सकते हैं कि शहबाज के आने के बाद भारत और पाक के बीच व्यापार शायद ठीक हो जाए। After that comes the political relationship between India and Pakistan.
दोनों देशों के बीच राजनयिक संबंधों की पूर्ण बहाली हो जाए, ट्रैक टू के लेवल पर बातचीत पर कोई गतिविधि शुरू हो जाए, धीरे धीरे व्यापार फिर से खोल दिया जाए। After that the next point is army relationship. Pakistan में फॉरेन संबंधों में सरकार का दखल कम और सेना का प्रभाव ज्यादा रहता है। खासकर भारत पाकिस्तान के संबंधों में तो फौज ही तय करती है सब कुछ। और वैसे भी आर्टिकल 370 के हटने के बाद से भारत पाकिस्तान रिलेशंस को लेकर फौज का दखल बढ़ा ही है। ऐसे में यह भी हो सकता है कि पाकिस्तान में सरकार चाहे जिसकी हो, भारत और पाकिस्तान के संबंधों में कुछ खास फर्क न आए। रही बात पाकिस्तान की, तो India ने हमेशा से यही चाहा है कि पाकिस्तान के साथ उसके रिश्ते अच्छे रहे ताकि सीमा पर भी तनाव को खत्म किया जा सके। अभी आने वाला समय ही बताएगा कि जब प्रधानमंत्री बन जाएंगे शहबाज शरीफ तो क्या वाकई भारत और पाकिस्तान के रिश्ते में कोई सुधार आएगी या नहीं, या फिर जो पावर बैलेंस की बात हमने वीडियो में की है उसको शहबाज शरीफ मेंटेन कर पाते हैं कि नहीं कर पाते। आप भी अपने राय को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके रख सकते हैं कि आपको क्या लगता है कि कहां तक भारत और पाकिस्तान के रिश्ते ठीक हो पाएंगे। और ऐसे ही तमाम बड़े विश्लेषणों से अपडेटेड रहने के लिए आपको Uncut को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना होगा। मैं थी आपके साथ आशी और आप देख रहे थे Uncut.